आपने अभी तक TMT चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकॉन की बटन को दबाना न भूले ताकि आपको हर खबर की अपडेट मिलती रहे नमस्कार आप देख रहे हैं TMT News और मैं हूँ आपके साथ छवी देश भर में अब शादी करवाने के नाम पर भी लोगों के साथ जमकर ठगी की जा रही है ऐसा ही मामला खंड वाथाना क्षेतर में सामने आया है जहां शादी से कुछ मिंटों पहले ही एक लुटेरी दुलहन दूल है सहे तो उसके परिजनों की आँखों में धूल जूंक कर परिजनों ने बताया कि उन्होंने शादी के लिए एक युवक को पचास हजार रुपे दिये थे जिसके बाद एक लड़की से शादी ते हुई थी मगर लड़की वाले बार बार शादी की बहाने बना कर टाल रहे थे मगर बुद्धवार को शहर के दादाजी मंदिर में ह तो रही शादी के दोरान ही लुटेरी दुलहंग फरार हो गई जिसके बाद लोगों ने पैसा लेने वाले दलाल युवक को पकड़ कर पुलिस के हवाले कर दिया इनको दोखानी करें करें तो मैं ठीक है अपने घर लेके अपने घर आते इनने लड़के को तिलक लगा दिया लागा दे आत्वे मंगनी कर दी और अपने से 40,000 रुपे ले गए अपने से 15 दिन पे पे ने अच्छा शादी कपके निकली ती सादी आज 26 तारी की ती तो आज इनको और 12000 रूपे देना था और रात को दिये रुपे आपने किराया कि बुले इनके लड़ी के बाल को रात को दिये बुले उनको यहां लेक्ट कर आऊ खंडवा इदुनि वाले बाबा के मंदिर में आप भी आ जाओ बुले लड़ी वाले बीया रहे हैं तो हम यह बालाद लेक्याए अधी तक उनको पते हैं आप लोग वाले के लेक्ट रेक्ट लेक्याए और रहने वाले देश गाउं कि अगए यह और लडोड़ी वाले साहपूर के ब्रहानपूर अब क्या इस्तिति यह थाने में आए हम परेशान हो गए और लड़े को इसने बहगा ताजा मंटू